तो hello friends, welcome back to my channel. और फ्रेंड, आज के Video Series के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं TOC के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है Finite Automata. ये Video Series काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर आप Theory Of Computation में बेहतर से बेहतरीन स्कोर करना चाहते हैं तो
उतरा ना यार, उतारो बाबा।
तो प्लेलिस्ट बना हुआ है, प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से उसे चेकआउट कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट कह रहा है कि finite automata is an abstract computing device, यानी जो Finite Automata होता है एक प्रकार का कंप्यूटिंग डिवाइस होता है। एंड जस्ट सेकंड पॉइंट इसमें कह रहा है कि it is a mathematical model of a system with discrete input output state and the set of transition from state to state that occurs an input symbol from the alphabet. यानी ये क्या है, एक प्रकार का मैथमेटिकल मॉडल ऑफ सिस्टम। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो अप्लाई की जाती हैं और इसको रिप्रेजेंटेट करने का तरीका क्या होता है, तो इसको हम अलग-अलग तरीके से रिप्रेजेंटेट कर सकते हैं। इसको हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में भी दर्शा सकते हैं, इसको हम टेबुलर फॉर्म में भी रिप्रेजेंटेट कर सकते हैं, साथ ही साथ इसको हम मैथमेटिकल फॉर्म में भी रिप्रेजेंटेट कर सकते हैं। ओके, तो टेबुलर को हम ट्रांजिशन टेबल कहते हैं और मैथमेटिकल में ट्रांजिशन फंक्शन या फिर मैपिंग फंक्शन होता है। और अगर एग्जामिनेशन में आपको पूछे कि व्हाट इज़ द, जो आपका Finite Automata होता है, तो आपको ये ना लिखते हुए अगर आप तो इसमें आपको बेसिकली क्या करना होगा, फॉर्मल डेफिनेशन को लिखना होगा, क्योंकि एग्जामिनर जो होता है वो फॉर्मल डेफिनेशन को ही कैरी करता है। तो फॉर्मल डेफिनेशन जब तक आप नहीं लिखेंगे तब तक चीज़ों, चीज़ें जो है वो समझ नहीं पाएगा वो। ओके, तो इसमें सबसे पहले देखिए जो आपका फॉर्मल डेफिनेशन है उसमें ये है कि ये क्या करता है, एक फाइनाइट जो ऑटोमेटा होता है वो फाइव टपल्स के मिलने से बनता है, जिसमें आपका क्यू होता है, सिग्मा होता है, डेल्टा होता है, क्यू ज़ीरो होता है, एफ होता है। और सारा खेल यहाँ पे सिग्मा का ही है, डेल्टा का ही है, डेल्टा का है सॉरी, क्योंकि फाइनाइट में कुछ अलग मिलेगा, डी एफ ए में कुछ अलग मिलेगा, एन एफ ए में कुछ अलग मिलेगा। तो क्यू आपका क्या होता है, Q is the finite set called the state and sigma is the finite set called the alphabet and del is Q into Q, Q into sigma Q is the transition function and Q zero आपका इनिशियल स्टेट हो गया और एफ क्या हो गया, फाइनल से, फाइनल सेट ऑफ स्टेट हो गया। ओके, और अगर हम ट्रांजिशन डायग्राम की बात करें कि ट्रांजिशन डायग्राम क्या होता है, तो ये एक प्रकार का डायरेक्टेड ग्राफ होता है जिसमें डायरेक्शन दी होती है, डायरेक्शन वाली चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे एक फिगर दिया गया है जिसमें आपको क्यू ज़ीरो, क्यू वन और क्यू टू दिख रहा होगा। क्यू ज़ीरो आपका क्या है, इनिशियल स्टेट है, क्यू वन आपका इंटरमीडिएट स्टेट है और क्यू टू आपका जो राउंड अप दिया गया है, दो सर्कल आपको दिख रहे होंगे। कोई भी अगर दो सर्कल आपको जहाँ पे दिखे वो क्या होगा, वो फाइनल स्टेट होगा, तो वो फाइनल स्टेट हो गया। उसी के साथ अगर हम ट्रांजिशन टेबल की बात करें तो ये बेसिकली एक टेबुलर रिप्रेजेंटेशन होता है किसी भी ट्रांजिशन फंक्शन का, डैट टेक्स टू आर्गुमेंट, जो कि स्टेट एंड सैम्पल दो चीज़ों को वह कैरी करता है और नेक्स्ट स्टेट इसमें होता है। और इसमें जो देखिए बहुत सारे रिप्रेजेंटेशंस होते हैं, आप इन रिप्रेजेंटेशंस को एरो के द्वारा इजीली रिप्रेजेंटेट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखिए किस तरीके की चीज़ें अप्लाई की जाती है। यहाँ पे आप इस टेबुलर फॉर्म के अकॉर्डिंग समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पे स्टेट कितना दिया है, जीरो और वन है इनपुट स्टेट, तो जीरो और वन हो गया। क्यू ज़ीरो आपका क्या है, यहाँ पे देखिए आपका क्यू ज़ीरो इनिशियल स्टेट है, क्यू वन फाइनल स्टेट, तो क्यू वन को फाइनल स्टेट को आप स्टार से भी या फिर डबल राउंड अप से भी रिप्रेजेंटेट कर सकते हैं। अब देखिए जीरो पे कौन कौन से हैं, zero Q zero, Q zero पे क्यू ज़ीरो पर ही जा रहा है और जो वन पे क्या जा रहा है, क्यू वन पे जा रहा है। इसी के साथ ये क्या जा रहा है, वन पे, क्यू वन पे और यहाँ पे क्यू वन पे। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। उसके बाद ट्रांजिशन फंक्शन होता है, तो ये एक प्रकार का मैपिंग फंक्शन होता है और ट्रांजिशन फंक्शन होता है जो डिनोट किया जाता है डेल्टा के द्वारा, और इसमें करंट स्टेट और इनपुट स्टेट होता है। इसका एक बेसिकली फॉर्मूला होता है कि delta current state comma current input symbol is equal to next state. तो यहाँ से आप इसको ईजिली कर सकते हैं। और कुछ एप्लीकेशन होते हैं TOC के अंदर जो कि आपके फॉलो करने होते हैं। पहले ये होता है कि it plays an important role in the compiler designing, यानी कंपाइलर डिजाइनिंग के अंदर ये जो होता है काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एंड सेकंड पॉइंट कह रहा है कि in switching theory and design analysis of the digital circuit automata theory is applied, यानी उस कंडीशन में जो ऑटोमेटा थ्योरी होता है उसको हम अप्लाई करते हैं। Design and analysis of complex software on hardware system. And fourth होता है to prove the connectedness of the program automata theory is used. And fifth आपका क्या है, फिफ्थ आपका to design the finite state machine such as Moore and the Mealy machine. Okay, और यहाँ पे कुछ टाइप्स है आपका, टाइप ऑफ Finite Automata. तो Finite Automata आपके दो प्रकार के होते हैं, Finite Automata विदाउट आउटपुट और finite automata with output. Without output आपको तीन पढ़ने हैं, डीएफए पढ़ना है, एनएफए पढ़ना है जिसे हम लोग एनडीएफए भी कहते हैं, उसके बाद डीएफए विथ एप्सिलॉन पढ़ना है, और विथ आउटपुट में आपको मोरे मशीन और द मिले मशीन पढ़ना है। तो बारी बारी से स्टेप बाय स्टेप हम वीडियो लेके आएंगे। अगले Video Series के अंदर हम लोग डीएफए को डिस्कस करेंगे, उसके अगले बाद हम एनएफए को डिस्कस करेंगे, उसके बाद एनएफए विथ एप्सिलॉन को डिस्कस करेंगे, देन उसके बाद Moore machine and the Mealy machine discuss करेंगे। तो ये सारी चीज़ों को हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करते चलेंगे, तो घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बस प्लेलिस्ट को आप एक्सेस कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा उसको शेयर कीजिए।